आप बहुत सिंपल शब्दों में ये समझा दीजिए कि ये डायबिटीज शुगर है क्या और क्यों हो जाती है।
देखिए, डायबिटीज़ का अगर हम एक परिभाषा करें तो हमारा एक लेवल होता है ब्लड का, शुगर का बॉडी के अंदर में, जिसमें एक फास्टिंग होता है जो कि हम 60 से लेके 100 तक या प्रिसाइजली 80 से 100 मिलीग्राम पर 100 एम एल, और जो खाना खाने के दो घंटे बाद वो 100 से 140, ये एक लिमिट है ब्लड शुगर की। जब ब्लड शुगर इससे ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसको हम डायबिटीज़ बोलते हैं। डायबिटीज़ के भी काफ़ी फेजेज़ हैं। फेजेज़ ये हैं कि भाई वो पूरा डायबिटीज़ है, प्री डायबिटिक स्टेज में है। जो अभी वैसे ब्लड शुगर को तो लेते ही हैं, इसके साथ में एक ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन होता है जिसको H B A one C बोलते हैं।
हम्म।
तो नॉर्मली इसकी जो लिमिट है वो चार से लेके फाइव पॉइंट सेवन तक होती है परसेंट।
जी।
ये एक अगर ये इससे ज़्यादा हो जाता है तो डायबिटिक कंडीशन को डिफाइन करने लग जाता है। तो इसमें भी जैसे जैसे मैंने कहा कि 5.7 परसेंट से अगर ये 6.4 परसेंट तक तो उसको हम प्री डायबिटिक बोलते हैं, और अगर ये 6.5 और उससे ऊपर बढ़ जाता है तो हम उसको डायबिटीज़ बोलते हैं।
हम्म।
तो इस प्रकार से डायबिटीज़ का जो एक कहा जाता है कि जब ब्लड शुगर बढ़ जाता है वो उसी वजह से हो जाता है। अब प्रॉब्लम आती है कि ब्लड डायबिटीज़ होता क्यों है।
हम्म।
देखिए, कुछ तो प्रोन होते हैं लोग, चाहे आप कितना भी प्रिकॉशन ले लें फिर भी डायबिटीज़ हो जाती है।
जी।
कुछ थोड़ा जेनेटिक इनहेरिटेंस भी होती है।
हम्म।
इनहेरिटेंस का मतलब अगर एक माता पिता किसी के दोनों डायबिटिक हैं तो 50 परसेंट बच्चों में चांसेस होते हैं डायबिटीज़ होने के। अगर एक है तो फिफ्टी ट्वेंटी फाइव परसेंट होते हैं चांसेस कि वो डायबिटिक हो जाए। तो इसलिए मैं ये बताना चाहूँगा कि जैसे जैसे प्रोन लोग हैं उनको जल्दी से जल्दी अपना टेस्ट करा करके और प्रिकॉशन ले लेना चाहिए। दूसरा जो है, डायबिटीज़ नॉर्मली दो तरह की होती हैं। एक तो होती है हम जिसको मैच्योरिटी ऑनसेट बोलते हैं, जो बड़े लोगों में होती है। एक बोलती है जुवेनाइल। जुवेनाइल का मतलब वो थोड़ी यंग एज में हो जाती है, 15 से 20 इयर्स के बीच में हो जाती है, और इसमें इंसुलिन की कमी होती है।
हम्म।
और जो दूसरे वाली डायबिटीज़ है उसमें इंसुलिन की कमी नहीं होती, लेकिन हमारे खान पान, उम्र और बहुत सारी ऐसे प्रीडिस्पोजिशन हैं उनकी वजह से हो जाती है।